नमस्कार आप सभी को, मैं गौरव शर्मा आज आप सभी के लिए लाया हूं खुशी की बहुत बड़ी दो खबर। तो आइए मेरे साथ बने रहिए अंत तक और पूरी जानकारी प्राप्त करिए। HSSC Haryana staff selection commission ने 22 जिलों के डीसी से मांगा है कि ग्रुप डी और ग्रुप सी की वैकेंसीज आपके जिले में कितनी खाली हैं, उनके बारे में हमें तुरंत जानकारी दीजिए। तो अब डीसी इन पांच दिनों के अंदर ये बताएंगे कि हमारे यहाँ कितनी वैकेंसीज हैं। तो मेरे स्टूडेंट्स, मैंने आप सभी को बताया था, याद है आपको, और आप मेरे लॉयल सब्सक्राइबर हो, तो तेरह हजार पांच सौ कुछ वैकेंसीज बताई थी दूसरे यूट्यूबर्स ने, और मैंने आपको बताई थी पंद्रह हजार पर भर्ती होगी। तो बहुत से लोगों के कमेंट आए थे, मैं उन बातों की तरफ ना जाकर कि सर साढ़े तेरह हजार वैकेंसीज हैं, मैं नॉर्मल वे में बता रहा हूं, हालांकि मुझे तो बहुत कड़े कड़े कमेंट का सामना करना पड़ा था। तो पंद्रह हजार वैकेंसीज पर यह भर्ती होगी। एक तो रही ये खुशी की बात, ठीक, ग्रुप डी की। अब आ जाते हैं आपकी नई बात पर। दूसरी क्या है, इक्कीस तारीख, इक्कीस तारीख पहले ही बता रहा हूं आपको, इक्कीस फरवरी दो हजार चौबीस, ठीक है, इक्कीस फरवरी दो हजार चौबीस को छप्पन और सत्तावन का डिसीजन हो जाएगा। और इस पर जो भर्ती है टोटल वो है आपकी बारह हजार एक सौ सोलह, ये बारह हजार एक सौ सोलह, और ये छप्पन सत्तावन के लोगों ने कंबाइंड ग्रुप डी का एग्जाम दिया है, मैं आपको पहले ही बता चुका हूं। और इन लोगों ने बढ़िया बढ़िया अंक लिए हुए हैं। खुशखबरी क्या है आपके लिए, मोटे तौर पर ध्यान से भाई साहब प्लीज सीरियस होके समझें, Cut Off बासठ से लेकर तिरसठ के आसपास ही जाएगी, चौसठ भी नहीं जा रही ना पैंसठ जा रही, बहुत कम जाएगी, बहुत कम, शायद ही आपने किसी ने सोचा हो। और मैं तो आपको कमी बता रहा हूं, ये जितने भी बड़े बड़े यूट्यूबर हैं, आप खुद बताइए कि वो सारे कम पे आए नहीं आए। भाई साहब मैं नाम नहीं लूंगा क्योंकि अच्छा नहीं लगता किसी टीचर का नाम लेना, क्योंकि मैं भी एक टीचर हूं। और मैं आपको बता दूं, मैं दिल्ली में गवर्नमेंट पीजीटी इंग्लिश टीचर हूं, ठीक है। अब इससे अलग मैं आपको एक जानकारी दे देता हूं कि बहुत से टीचरों ने जो Cut Off बताई थी वो बताई थी इकहत्तर, बहत्तर, ठीक है, और तिहत्तर, और बहुत से ने सत्तर बताई थी, ठीक है।
और आज जो तारीख है हमारी अठारह अठारह दो दो हजार चौबीस, इस तारीख तक सब लोग यानी कि सोलह पंद्रह चौदह तक ही लगा लो आप, सब लोग पैंसठ सड़सठ तक आ गए हैं, पैंसठ सड़सठ तक। और आज की अपडेट बता दूं, आज कितनी Cut Off बता रहे हैं लोग बाग, आज जितनी मैंने बहुत पहले आज से बीस दिन पहले बताई थी बासठ, आज बासठ लिया है भाई साहब, बासठ से लेकर तिरसठ। हमने तो पहले बता दी थी। जिंदगी में एक ही खेल है आंकड़ों का, अगर तरीके से दिमाग से आंकड़े लगाए जाएं, तरीके से सिस्टम बैठाया जाए, तब भी आपकी Cut Off इतनी ही जाएगी। आप अपने दिमाग लगा लीजिए। ये आपको भी पता है कि ग्रुप डी में से भी हरियाणा पुलिस में लगे हैं, ग्रुप डी में से भी दिल्ली पुलिस में लगे हैं, जो ग्रुप डी के टॉपर बच्चे थे, ठीक, जिन्होंने ग्रुप सी नहीं दिया। तो ये बेसिक सी जानकारी थी आप सभी के लिए। और हाँ, आप सभी को मैं बता दूं, ढाई नंबर सोशियो के सुन लीजिए, ढाई नंबर मिलेंगे बस सबकी बात। जो नया सेट होगा, कब होगा नया सेट? जून और जुलाई में होगा, ठीक है, जून और जुलाई में तैयारी करना शुरू कर दीजिए, ढाई नंबर मिलेंगे। और अब सुन लीजिए नई बात, आप सभी के लिए मैं ज्यादा समय नहीं लूंगा आपका। जो अगर किसी घर में तीन लोगों ने टेस्ट दिया है और पहले दो भाई बहनों को नंबर मिल रहे हैं और पहले के नंबर ज्यादा हैं और वो छोड़ना चाहता है तो छोड़ दे, और दूसरा जब पोर्टल खुलेगा वो पोर्टल पे अपनी नंबर डाल दे, अपने डॉक्यूमेंट्स की वेरिफिकेशन डाल दे कि सर मुझे ये नंबर चाहिए, मेरे भाई को नहीं चाहिए। इस तरीके से आप अपनी डॉक्यूमेंट्स लगा देना, वो मिल जाएंगे आपको, ठीक है। और प्रक्रिया मैं आपको बता दूंगा। अब आ जाते हैं पोर्टल की बात पर। मैंने आपको कल एक वीडियो डाला था पोर्टल के लिए, पोर्टल खुलेगा। अब देखिए, मुझे पता था पोर्टल खुलेगा, लेकिन वो पोर्टल खुला तो सही, लेकिन वो पोर्टल किसका था? वो पोर्टल खुला था ग्रुप सी का, ठीक। उस ग्रुप सी के पोर्टल में पोस्ट प्रीफरेंस भरनी थी। अब दिक्कत ये हो गई कि मैं सोच रहा था कि ग्रुप डी का पोर्टल आएगा, लेकिन वो पोर्टल खुला ग्रुप सी का। अब आप टेंशन ना लें, आज अठारह तारीख है, उन्नीस, बीस और इक्कीस में कभी भी पोर्टल खुल जाएगा और मैं आपको आज शाम तक खुशखबरी दे दूंगा पोर्टल खुलने की। तो भैया पोर्टल तो खुल जाएगा, लेकिन पोर्टल में मान्य डॉक्यूमेंट्स, मान्य यानी कि ऑथेंटिकल डॉक्यूमेंट्स ही अपलोड होंगे, बेफालतू के अपलोड करने लग जाओ तो वो अपलोड नहीं होंगे, ठीक है। तो आशा है मेरे द्वारा दी गई जानकारी आप समझ गए होंगे और मेरे द्वारा दी गई जानकारी से आपको खुशी मिली है। और Cut Off तो भैया बासठ से तिरसठ ही जाएगी, मुझ पे आज लिखवा लो और इस वीडियो को आप सेव करके रख लो। अगर आपको खुशी मिली है तो इस वीडियो को जरूर लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे आपके पास अपडेट आ जाए। मैं आपको जितनी भी जॉब के बारे में बताऊंगा वो सब पॉजिटिव न्यूज दूंगा आपको, ठीक है।
और किसी का कोई डाउट हो सोशियो इकोनॉमी से संबंधित तो मेरे पास कमेंट कर सकते हैं आप, मैं हर कमेंट का जवाब देता हूं। और आपसे हाथ जोड़कर निवेदन है, जरूर इस वीडियो को लाइक करें। लाइक करने से मुझे मोटिवेशन मिलता है और खुशी मिलती है कि हाँ मुझे लोग देख रहे हैं और मेरी बातों को समझ रहे हैं और इस वीडियो को लाइक कर रहे हैं। तो लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट जरूर करना करना ना भूलें, जरूर करें। नमस्कार। और इस वीडियो को जरूर अपने व्हाट्सएप, इंस्टा, फेसबुक पर शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में, क्योंकि मुझे आपका यही आशीर्वाद चाहिए। प्लीज़, नमस्कार।